दोस्तों, अगर आप चाहते हैं instagram के reels को सीधे अपने फ़ोन के gallery में सेव करना बिना कोई एप्लीकेशन के, बिना किसी झंझट के, तो ये दोस्तों पॉसिबल है सिर्फ एक सेटिंग से। बस आपको instagram ऐप के अंदर एक सेटिंग करना होगा, उसके बाद दोस्तों आसानी से instagram पर जो reels videos हैं उन्हें आप अपने फ़ोन के gallery में सेव कर सकते हैं। यहाँ तक कि जो आप स्टेटस लगाते हैं ना, वो पहले आप सेव करते हैं तो आपको भी पता है म्यूजिक नहीं आता है, लेकिन इस ट्रिक से दोस्तों आप म्यूजिक के साथ उसे अपने फ़ोन के gallery में सेव कर पाएंगे। तो ये वीडियो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होने वाला है, तो इस वीडियो को एंड तक देखना। वीडियो पसंद आएगा तो लाइक और शेयर भी कर देना। तो आइए दोस्तों मैं आपको बताता हूं कैसे आप आसानी से जो reels video है instagram की उसे अपने फ़ोन के gallery में आप सेव कर सकते हैं, वो भी म्यूजिक के साथ, ठीक है। और साथ में जो स्टोरी वगैरह आप लगाते हैं उसे भी म्यूजिक के साथ कैसे आप सेव कर सकते हैं वो भी मैं आपको बताने वाला हूँ। तो सबसे पहले हम यहाँ पर क्या करते हैं, जो instagram ऐप है इसे ओपन कर लेते हैं, ठीक है। आप यहाँ पर देख लीजिए, इस प्रकार से आपको instagram ऐप को ओपन करना है और यहाँ पर दोस्तों हम reels पर आ जाते हैं। ये जो reels आप यहाँ पर देख रहे हो, इन्हीं में से दोस्तों आप जो है सेव करना चाह रहे होंगे कि जो भी रील आपको पसंद आता है उसे आप अपने फ़ोन के gallery में सेव करना चाहते हैं ना। जैसा कि आप यहाँ पर देख सकते हैं कितने सारे यहाँ पर reels videos हैं। तो इसे कैसे दोस्तों आप अपने फ़ोन के gallery में सेव करेंगे वो मैं आपको बताने जा रहा हूँ, ठीक है। जैसे कि यहाँ पर कोई एक हम reels ले लेते हैं, ये वाला, ठीक है। इसे हम अपने फ़ोन की gallery में सेव करना चाहते हैं। तो सेव करने के लिए आपको करना क्या होगा, यहाँ पर ये जो बटन दिया हुआ है आप यहाँ पर देख रहे हो कमेंट के नीचे यहाँ पर एक बटन दिया हुआ है, ठीक है। इसी के ऊपर आपको क्लिक कर देना है। इस पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पर दोस्तों आपको सबसे ऊपर देखने को मिलेगा add reel to your story. आपको स्टोरी नहीं लगाना है, बस आप ट्रिक को देखते जाइए, ठीक है। स्टोरी लगाने की जरूरत नहीं है, तो आपको इसके ऊपर क्लिक करना है। इस पर क्लिक करेंगे, ये आपके स्टोरी वाले सेक्शन में यहाँ पर इस प्रकार से आ जाएगा। तो यहाँ पर आपको स्टोरी नहीं लगाना है, मैं एक बार फिर से बता देता हूँ, ठीक है। अब आप इसे कैसे सेव करेंगे अपने gallery में वो ध्यान से देख लीजिए। उसके लिए आपको इसे सबसे पहले फिट कर लेना है पूरा फ़ोन का जो स्क्रीन होता है उसमें, जैसे कि आप यहाँ पर देख लीजिए, ठीक है। इस प्रकार से आपको पूरा मीन्स स्क्रीन जूम कर लेना है। जूम करने के बाद यहाँ पर ये जो तीन लाइन दिया है इसके ऊपर आपको क्लिक करना है और यहाँ पर आपको सेव का बटन देखने को मिल जाएगा। इसी सेव के बटन पर क्लिक कर देना है। जैसे आप सेव के बटन पर क्लिक करेंगे ये थोड़ा सा प्रोसेसिंग होगा, तो उसके बाद आप यहाँ पर देखेंगे वीडियो सेव्ड लिखा हुआ आ जाएगा, यानी कि दोस्तों वीडियो आपके फ़ोन के gallery में सेव हो गया है। अब प्रूफ के लिए आइए मैं आपको दिखा देता हूँ, ठीक है। तो यहाँ पर हम अपने फ़ोन का gallery ओपन कर लेते हैं, ठीक है। यहाँ पर आप देख लीजिए हमने gallery ओपन कर लिया है। इसे रिफ्रेश करते हैं और यहाँ पर दोस्तों आप देख लीजिए सबसे ऊपर ही यहाँ पर वीडियो आ चुका है जो अभी आपके सामने हमने जो है सेव किया है, ठीक है। आप यहाँ पर देख सकते हो, वो भी म्यूजिक के साथ। यहाँ पर कॉपीराइट का इश्यू हो जाता है, फिर भी थोड़ा सा सुना देता हूँ मैं आपको।
देखा आपने? तो इस प्रकार दोस्तों आप जो वीडियोस है उसे आसानी से अपने फ़ोन के gallery में सेव कर सकते हैं। समझ गए? मैंने आपको दिखा दिया, पूरा लाइव प्रोसेस दिखा दिया। अब मैं आपको बताता हूँ जो आप स्टोरी लगाते हैं उसे कैसे सेव करेंगे। तो सबसे पहले हम इसे डिस्कार्ड कर देते हैं, हटा देते हैं, ठीक है। यहाँ से पूरा का पूरा होम पर आ जाते हैं। तो स्टोरी वीडियो को सेव करने के लिए दोस्तों आप क्या करेंगे, सिंपली यहाँ पर जो स्टोरी का बटन दिया है इसके ऊपर क्लिक कर लेंगे, ठीक है। अब यहाँ पर जो भी आप स्टोरी लगाते हैं, जैसे कि कैमरा से पहले स्टोरी बनाते हैं उसके बाद ही उसे जो है अपने स्टोरी पर लगाते हैं ना, तो सिंपली आपको कैमरा के ऊपर क्लिक कर देना होगा। अब यहाँ पर दोस्तों कैमरा ओपन हो जाएगा। आप यहाँ पर अपना जो भी स्टोरी बनाना चाहते हैं उसे आप यहाँ पर बना लीजिए। जैसे कि आप यहाँ पर देख लीजिए, हमने ये एक छोटा सा क्लिप बना लिया आपके सामने, ठीक है। अब इसे हमें स्टोरी पर नहीं लगाना है, हमें इसे अपने gallery में सेव करना है म्यूज़िक के साथ, ठीक है। तो आप सिंपली क्या करेंगे, यहाँ से जो क्लिक दिया है बटन दिया इस पर क्लिक करके आप अपना जो म्यूज़िक है उसे यहाँ से सेट कर लेंगे, ठीक है। जैसे कि ये म्यूज़िक हमें सेट करना है, इसके ऊपर क्लिक करके डन के ऊपर क्लिक कर देना है। तो इसके अंदर दोस्तों म्यूज़िक भी सेट हो गया है और हमारा ये स्टोरी हो गया है। अब इसे हम स्टोरी पर लगाना नहीं चाहते, लेकिन इसे अपने gallery में सेव करना चाहते हैं। अब इसे अपने फ़ोन के gallery में सेव करने के लिए दोस्तों आप क्या करेंगे, ये जो तीन डॉट दिया है इसके ऊपर क्लिक करेंगे, सेव के ऊपर क्लिक करेंगे। उसके बाद दोस्तों ये जो वीडियो है ये आपके फ़ोन के gallery में सेव हो जाएगा, ठीक है। आइए मैं आपको ये भी दिखा देता हूँ। यहाँ पर हम चलते हैं अपने फ़ोन का जो gallery है इसे ओपन कर लेते हैं और यहाँ पर दोस्तों आप देख लीजिए ये वीडियो जो है यहाँ पर भी आ चुका है, जैसा कि आप यहाँ पर खुद देख सकते हैं ना। तो इस प्रकार से दोस्तों आप जो स्टोरी लगाते हैं उसे भी सेव कर सकते हैं और जो दोस्तों आप रील्स देखते हैं उसे भी अपने फ़ोन की gallery में सेव कर सकते हैं।